नमस्कार बजार का हाल मेरे साथ याने कुंदन किशोर कांथ के साथ तो आई आज देखते हैं कि भारते बजार में आज क्या क्या हुआ तो निफ्टी लगबग 21 नीचे बन हुआ, सेंसेक्स 11 नीचे बन हुआ, बैंक निफ्टी में आज प्रॉफिट बॉखिंग रही जिसके कारण वो 421 नीचे बन हुआ, मैटल 2% नीचे बन हुआ, आटो 1%, आईटी सेक्टर में आज खरिदारी रही तो वो 10% उपर बन हुआ, मिटकैप भी मिलेजुले बन हुआ है, तो आईए अब चलते हैं, हम लोग की जरा ग्लोबल मार्केट के बारे में भी जान लेते हैं, कि आज ग्लोबल मार्केट में क्या हुआ, निकई 0.5% नीचे बन हुआ, हैंग सेंग लभग 450.- बन हुआ, सेंग हाई भी 3% नीचे बन हुआ, तो ओवर्ल जो आज ग्लोबल के मारकेट थे लाज में बन हुए, येडरोप के बी जो market है, वो भी अभी नेगरिव जोन में ही चल रहे हैं, तो आईए आज मारकेट के जो टॉपस, शेंग वमूवर्स थें, उनके बारे में जन रही जाना, ले बेते हैं, तो यह थे XL Tech, Reliance Industry, Tech Mahindra, Sun Pharma and Indosin Bank यह सारे 3-4% उपर बंधने में काम याप हो है अई अब जो टॉप रूजर थे इंडियन मार्केट के उनके बाएर में जान लेते हैं तो टॉप रूजर में हिंडाल को, Axis Bank, SBI, Gale and Z Entertainment Limited यह सब 3-3% नीचे बंध हो है अई अब कुछ टिप्स के वारे मैं बताता हूँ जो मैंने आपको कल प्रेस्क्राइब किया था उसे मैंने आपको बताया था कि Reliance Industry में आप बाइंग करके चल सकते हैं अगर आपने बैंक किया होता तो आज Reliance Industry ने लवज 4-4% का रिटन दिया तो रहिवार और सनिवार मार्केट बंध रहते हैं मगर हम आपके लिए कल श्वेशल एक प्रोगाम लेके आएंगे जिसमें आपको पताएंगे किस तरीके से निवेश को हम लोग बढ़ा सकते हैं निवेश करके कमाया जा सकता है तो मंडे के लिए जो लेवल से रहेंगे resistance निफ्टी के लिए जो resistance लेवह और support रहेंगे वह रहेंगे लगबग 11300 प्रेस्टेन्स जोन रहेगा निफ्टी के लिए और support जो लेवहलह वह वह 11000 रहेगा तो अगले हकते कान्ती की monthly expiry भी होने वाली और जिसमें सारे कोंट्रेट से लिहां हम इंट किया तो आगे तो आगे हम कुछ नय करेंगे इस से आपको को में जानके कि कैसे इसमें पैसा लगा जाता है कैसे डेंडिंग किया जाता है इस सब प्रोगाम से हम आपको के बारे में विशेश कारगम कल हम आपके साथ लेकर आएंगे तो इजारत दीजे उदनकांत को धन्यवाद